नमस्ते, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे YouTube वीडियो को एम्बेड करना अपनी website में। तो आप देख सकते हैं ये हमने YouTube वीडियो एम्बेड की हुई है अपनी website में, और यहाँ से हम वॉच लेटर कर सकते हैं, इस वीडियो को share भी कर सकते हैं। और अगर हम प्ले पर प्रेस करें तो हमारे पास वीडियो हमारी चल पड़ेगी और यहाँ पे मोर वीडियोस का ऑप्शन आ रहा है और यूट्यूब के प्लेयर में हमें जो भी ऑप्शन मिलते हैं वो सारे ऑप्शन हमें यहाँ पे मिल रहे हैं।
नमस्ते।
वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं, यहाँ पर प्ले पोज का बटन है, यहाँ पर सेटिंग्स हैं क्वालिटी सेट करने के लिए, एंड यूट्यूब पे क्लिक करेंगे तो ये वीडियो यूट्यूब पे खुल जाएगी। एंड प्ले ऑन टीवी है, फुल स्क्रीन है, तो ये सब हमारे पास हमारी यूट्यूब embed वीडियो में सब कुछ हमें मिलेगा। तो इसको हम बनाएंगे इस वीडियो में एंड इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब Repo में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसके साथ शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। हम आ चुके हैं अपनी वी एस कोड में और यहाँ पे मैंने फोल्डर ओपन कर रखा है embed YouTube video एंड हमने साइड में अपना यूट्यूब चैनल ओपन कर रखा है जिससे हम अपनी लेटेस्ट वीडियो को एम्बेड करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बना लेंगे index dot H T M L and styles के लिए बना लेंगे styles dot C S S. Index dot H T M L चलते हैं और यहाँ पे अपना बॉयलरप्लेट कोड ले आएंगे और यहाँ पे टाइटल में हम कर देंगे YouTube video. अब अपने स्टाइल्स को भी लिंक कर लेते हैं, लिंक स्टाइल्स डॉट सी एस एस। अब बॉडी में चलते हैं और यहाँ पे लिखते हैं यूट्यूब, सेव करते हैं और हम गो लाइव पे क्लिक करेंगे और हमारी website यहाँ पे लाइव हो जाएगी। ये हमने किया लाइव सर्वर एक्सटेंशन को यूज़ करके, तो आप भी इसे यूज़ कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने इंडेक्स डॉट HTML में और अपनी YouTube वीडियो को एम्बेड करते हैं। तो उसके लिए हम चलेंगे अपने चैनल पे और अपनी लेटेस्ट वीडियो ओपन करते हैं और यहाँ पे हम share पे क्लिक करेंगे एंड फिर एम्बेड पे क्लिक करेंगे और ये हमारे पास कोड आ गया है। अब इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे, सेव करते हैं। तो आप देखेंगे कि हमारे website पे ये हमारी वीडियो आ चुकी है और इसको हम प्ले कर सकते हैं, यहाँ से share कर सकते हैं और इन्फॉर्मेशन में इंफॉर्मेशन देख सकते हैं जो हमने अदर वीडियोस डाली हुई हैं यहाँ पे अपने कार्ड्स में।
नमस्ते, स्वागत।
अब इसको हम फुल स्क्रीन कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं। तो हमारे पास सारे ऑप्शन है। अगर हम यूट्यूब पे क्लिक करें तो हम यूट्यूब के पेज पे चले जाएंगे। यहाँ से हम क्वालिटी को सेट कर सकते हैं, वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं, प्ले कर सकते हैं। तो हमारे पास ये सारे ऑप्शन आ गए हैं अब एंड हमारी YouTube वीडियो एम्बेड हो चुकी है। बट आप देखेंगे कि हमारे पास ये YouTube वीडियो बस इतने में आ रही है और अगर हम इसको बड़ा करें चाहे छोटा करें स्क्रीन को तब भी वो उतनी रह रही है। तो इसको हम हाइट विड्थ देंगे अच्छे से और इसको responsive बनाएंगे हर स्क्रीन के लिए। तो उसको बनाने के लिए हमें इसे स्टाइल्स देने पड़ेंगे। तो यहाँ पे हाइट विड्थ दे रखी है, हम यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं हाइट विड्थ, जैसे 600, यहाँ पर 400 सेव करते हैं तो हमारे पास ये बड़ी हो गई। अब ये बड़ी हो रही है बट स्मॉल स्क्रीन के लिए ये ठीक नहीं हो रही, तो इसको हम हाइट विड्थ स्टाइल्स में देंगे। तो हम हाइट विड्थ को यहाँ से हटा देते हैं।
अब चलते हैं अपने स्टाइल्स में और स्टाइल्स देना स्टार्ट करते हैं। स्टाइल्स में आ गए हम। अब स्टाइल्स में फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम रूट एलिमेंट सेलेक्ट करेंगे, मार्जिन ज़ीरो दे देंगे, पैडिंग ज़ीरो दे देंगे, बॉक्स साइजिंग दे देंगे, बॉर्डर बॉक्स। अब इसके बाद बॉडी में चलते हैं। बॉडी में डिस्प्ले कर देंगे फ्लेक्स, हाइट कर देंगे hundred V H, align items कर देंगे सेंटर, जस्टिफाई कंटेंट कर देंगे सेंटर। सेव करते हैं तो हमारे पास हमारी YouTube Video सेंटर में आ चुकी है। अब इसको हम हाइट भी देते हैं तो आई फ्रेम को सिलेक्ट करेंगे और विड्थ दे देंगे इसको हम 1120 पिक्सल एंड हाइट दे देंगे 630 पिक्सल एंड बॉर्डर रेडियस भी देते हैं, बॉर्डर रेडियस 10 पिक्सल। सेव करते हैं तो हमारे पास अब वीडियो कुछ ऐसी आ रही है। ये अभी बड़ी स्क्रीन्स के लिए तो हमारे पास बड़ी स्क्रीन में कुछ इस तरह से दिखाई दे रही है। अब हमें एक टैब के स्क्रीन्स के लिए सेट करना पड़ेगा और मोबाइल स्क्रीन्स के लिए। तो अभी बड़ी स्क्रीन्स के लिए ऐसे आ रही है, अब हमने सेट कर दिया, आप इसको चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे टैब में हमारे पास कुछ सही से नहीं आ रहा तो टैब के लिए सेट करते हैं। मीडिया क्वेरी लगाएंगे, स्क्रीन में मैक्स विड्थ कर देते हैं 1200 पिक्सल और इसके अंदर आई फ्रेम, आई फ्रेम में विड्थ दे देंगे हम इसको 560 पिक्सल एंड हाइट दे देंगे 315 पिक्सल। सेव करते हैं तो हमारे पास टैब में कुछ अब सही से आ रही है। तो अगर हम बड़ी स्क्रीन में जाएं तो ऐसे आ रहा है और टैब्स में जाएंगे तो हमारे पास ये इस तरह चेंज हो रही है। बट अभी मोबाइल स्क्रीन में हमारे पास ऐसे आ रही है तो ये भी सही नहीं है, तो इसको भी सेट करते हैं। तो इसी को ही कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करते हैं। 1200 की जगह कर देंगे हम 550 एंड यहाँ पे हाइट विड्थ में 300 एंड 200 पिक्सल। सेव करते हैं तो अब हमारे पास मोबाइल स्क्रीन्स के लिए भी सेट हो चुकी है। ये मोबाइल स्क्रीन्स के लिए, ये टैब्स के लिए और ये बड़ी स्क्रीन्स के लिए। तो हमारे पास हमने YouTube Video को एम्बेड करना सीखा और हमारी YouTube Video embed हो गई है और हमने इसको responsive भी बनाया। और ये वीडियो हमारे पास प्ले हो रही है। यहाँ पे हमारे पास share करने का ऑप्शन है, वॉच लेटर का ऑप्शन है, तो यहाँ से हम वीडियो को प्ले कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं, वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं।
नमस्ते, स्वागत है आपका।
तो हमने YouTube Video को एम्बेड कर लिया अपनी website में। इसको अब हम फुल स्क्रीन में देखते हैं तो फुल स्क्रीन में हमारे पास कुछ इस तरह से दिखाई दे रही है। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि हम YouTube Video को कैसे एम्बेड कर सकते हैं और उसे अलग-अलग स्क्रीन के लिए कैसे responsive बना सकते हैं। एंड इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब Repo में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड हमारे यूट्यूब चैनल को subscribe कीजिए। हमारे यूट्यूब चैनल पे और भी कई सारे वीडियोस हैं, जैसे toggle button, hide and show password, rotating navigation, drag and drop and और कई सारे वीडियोस जैसे गूगल क्लोन, स्पॉटिफाई क्लोन, तो आप इन्हें देख सकते हैं।
आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। Thank you.